बिहार के मुख्यमंतर नितिश कुमार ने राजविधान सभा में एक ऐसा बयान दिया है जिसने सभी महिलाओं को चौट पहुचाई है और ये जो बयान था महिलाओं के सिक्षा को लेकर था इस बिश में साथ मुंबई के शुवाजी पार्क में कई सारे सीने सिटिजन्स हैं महिलाए हैं उनसे हम बात करते हैं मैम आप मुझे बताएं कि ये जो बयान आया है इसका वीडियो भी वायरल हो चुका है जहां उन्होंने काफी आपती जनक शब्दों का इस्तिमाल किया है और इसमें बात क्या है राजविधान सभा में आपके इसे किस साथ से देखने हैं देखा लेकी ज़िकिन रिस्पेक दरना चाहिए घर से इसाना देती Гर जाते यह देती हम भर गूमते service करते एंटेर में चाहिए जो उन्हें ने किया और अच्छा ने किया ऐसा आप करना चाहिए? कि मांग कर रही है कि उनको इस्तिफा देना चाहिए या उनसे माफी मागने चाहिए यह बत सही है हम उसे सपोर्ट करते हैं नचाहिए अच्छ नहीं करना चाहिए न कि समाज ये समाज है इसलों लोग है समाज उनको उपर करते हैं इस इसलिए नहीं करना चाहिए महिला आयो के उसके सामान उसके साथ हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि महिला जहां भी जाती है उससे संदमान से देखना है यानि संदमान करना ऐसा नहीं तो उसकी बुरी आदत जो मिलती है वह आदत काम पर जाती है घर पर रहती है जहां भी जाती है तो आदर से उससे बात यह जो गटना हुई है उसे लेकर क्या ऑफ कुछ माँग कर रहे हैं कि मैं लेकर लेकर हम इसमें डलावी लेकिन उसका नेचर है वह ऐसा वो अगर ऑफ सोचाइटी में नहीं बोलेगा अगर वह अच्छा होगा जब असे तो इस उसका नेचर में बोलेगा है कि मेले इसको तो पुल्प आपने को इसके वाइफ हो गवारता है उसका नेचर नहीं बदलेगा इसा मुझे लगता है लेकिंग पर जैसे कि दिली महिला आयोग ने यहाँ पर उनसे माफिय मांगने की बात की है वीजेपी जो है इस्टिफा की उमांग करी है तो क्या आपकी कुछ ऐसे मां पर आपने गल्टी मत नहीं करना चाहिए उसमें माफी मांगना चाहिए उसमें माफी मार कर छोड़ने देना फिर वो गल्टी करेगा यह वो गल्टी होगने नहीं माफी मागने के मागने काई सता नहीं होना चाहिए बनेंदा लुछी के आएक बापस बैसा नहीं होना चाहिए कि यह हमारे नहीं है यह ऑति होनी नहीं चाहिए जो वह जयो पार है उस पत पर रहे उनको बोलना थुमानही देदा तरो त्हीं के अब सब्सक्राइब के है कि मुंबाइ ट्रस्वाजी पार्क में जो मुंबई कर हैं, जो senior citizens है, उनका यही कहना है कि यह जो अपति जनक बयान है, यह देना बेहर गलत बात है, वो एक नेता होने के नाते, जो उन्होंने राजवदान सभा में यह बयान दिया है, वो कई महिलाओं के जो फीलिंग से उन्हें आहत करता है, इस कारण से उन्हें